बहुत ही सरल सवाल है ये, देखिएगा दोस्तों ये सवाल कितना सरल है, पेपरों में आया हुआ है। कह रहा है A upon B plus B upon A बराबर ए है, ये जीरो नहीं होनी चाहिए ए और बी, और A cube plus B cube को मान ज्ञात कीजिए। तो पहले कर लेते हैं इसको हल। तो ए चलिए लिख लेते, चाहे ऐसे कर लो, क्योंकि एग्जाम में तो ऐसे कर लो। A A A square plus B और बी की गुणा होगी तो बी स्क्वायर अपान में ए बी और बराबर में एक है, और अगर इसके साथ इसके तिरछी गुणा कर दें तो हो जाएगा A square plus B square बराबर ए बी, और अगर इसको इधर लेते आए हैं तो हो जाएगा A square plus B square minus A B बराबर में हो जाएगा जीरो। इतना आया होगा समझ में आपको। इसको ही हल किया है। अब इसका लगा दो सूत्र, यानी कि A cube plus B cube बराबर होता है ए प्लस बी और A square plus B square minus A B, या बीच में माइनस ए बी लिखो, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिएगा ये देखिए A square plus square minus A B, इसका मान जीरो, इसका मान हो गया जीरो, जीरो की किसी के साथ गुणा करते हैं उसका उत्तर जीरो ही आता है, तो इसका उत्तर आ गया जीरो। सवाल अच्छा लगा तो इसका आंसर बी है। लाइक्स करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगला सवाल नंबर दो देखें। देखिएगा ये वाला सवाल बहुत सरल कह रहा है, यदि टू पी अपान में P square minus two P plus one बराबर एक बटे चार, पी जीरो नहीं है तो P plus one upon P का मान ज्ञात कीजिए। ऑप्शन में चार पाँच दस और बारह है, इसका मतलब है कि पी इसमें से गायब हो जाएगा। ठीक है, तो पहले इसको हल करते हैं। तो दो पी चक्कू आठ पी बराबर P square minus two P और प्लस वन, मतलब एक से गुणा करेंगे तो ये पूरी संख्या इधर पहुंच जाएगी। अब पी को कैसे गायब करना, देखो इसको अगर हल करेंगे तो पी और पी हो जाएगा पी स्क्वायर और प्लस वन बटे में पी रहेगा, तो इसका मतलब हमें पी स्क्वायर प्लस वन का मान मिल जाएगा। ये इधर भेज दो, तो इधर अगर भेज दोगे तो ये माइनस का टू पी है, प्लस का हो जाएगा, यानी आठ पी प्लस का टू पी बराबर बचा पी स्क्वायर प्लस वन, और ये आठ और दो कितना हो जाएगा दस पी।
तो ठीक है, तो पी स्क्वायर प्लस वन का मान हो गया दस पी, यहाँ पे रख दिया दस पी, नीचे है पी, पी पी कटेगा, दस उत्तर हमारा आ गया, यानी कि ऑप्शन सी। अच्छा लगा ना। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ये सवाल बहुत ही सरल है और इसका तो उत्तर देख के ही आ जाएगा। कह रहा है यदि x बराबर सात माइनस चार रूट थ्री तो x plus one upon x का मान ज्ञात कीजिए। हमेशा मेरा गणित कहता है कि इसका स्क्वायर करो सात सौ उनचास, इसका भी करो चार चौको सोलह और तीन अड़तालीस, यानी उनचास बड़ा अड़तालीस छोटा है। तो कभी भी ऐसा हो तो ये ध्यान रखो, अगर इसका बटे में मान निकालना है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा खाली बस। तो इसकी जगह पर हो जाएगा सात माइनस रूट थ्री और इसकी जगह पे हो जाएगा, ये चिन्ह बदल जाएगा खाली, प्लस का निशान ये वाला सात प्लस रूट थ्री और ये और ये गया सात दूनी चौदह बस। क्या कहा हमने कि x का मान तो ये हुआ, तो वन अपान एक्स का मान होगा, इसका चिन्ह बदल दो, सात प्लस यानी कि चार बटे सॉरी चार रूट थ्री और ये माइनस का प्लस का कट जाएगा, सात सात चौदह हो गया। सवाल अच्छा लगा, बहुत सरल था, देखते उत्तर आने वाला। चलिए अगला सवाल देखते हैं। यह सवाल बहुत सरल है, लेकिन चलिए देखते हैं। करा x plus one upon x, दूसरे में x plus one upon x minus one, one plus one upon x minus two, one plus one upon x minus three, one upon x minus four को हल कीजिए, यानी क्वेश्चन मार्क। अब देखिए ध्यान से, इसकी गुणा को करते हैं तो x इक्कन एक्स अब प्लस में वन अपान एक्स गुणा में एक्स माइनस वन इक्कन एक्स माइनस वन प्लस में वन ये वाला और अपान में एक्स माइनस वन गुणा में ये एक्स माइनस टू इक्कन एक्स माइनस टू प्लस में वन अपान में एक्स माइनस टू बटे वाला। एक्स माइनस थ्री इक्कन एक्स माइनस थ्री प्लस में वन अपान में एक्स माइनस थ्री। देखो कितना सरल सवाल है। एक्स माइनस फोर इक्कन एक्स माइनस फोर प्लस में वन अपान में एक्स माइनस फोर। अब देखिए ध्यान से, बस इसका आंसर समझो आ गया। इसको ऐसे उतार लिया, x plus one upon x गुणा में ये और ये कट जाएगा तो आ गया x upon x minus one गुणा में दो में से एक कम हो जाएगा तो एक्स माइनस वन अपान में एक्स माइनस टू, यहाँ पर भी एक कम हो जाएगा तो एक्स माइनस टू हो जाएगा, एक्स माइनस थ्री, यहाँ पर भी एक कम हो जाएगा एक्स माइनस थ्री अपान में एक्स माइनस फोर। बस एक काम करो, इन सबको कोष्टक में बंद कर दो, इसलिए देखते हैं क्या होता है। यानी ये पूरी संख्या है कि अब ध्यान से देखिएगा, ये x और ये x ऊपर नीचे गायब, ये x minus one x minus one ऊपर नीचे गायब, x minus two x minus two ऊपर नीचे गायब, x minus three x minus three ऊपर नीचे गायब। क्या बचा? एक्स प्लस वन और अपान में एक्स माइनस फोर, बस ये बचा। सरल था सवाल बिल्कुल, और क्या चाहिए? X plus one x minus four, यानी कि यही हमारा आंसर हो गया। चलिए अगला सवाल देखते हैं। देखिएगा ये सवाल बहुत सरल है। कह रहा है यदि x plus one upon x बराबर वन तो x square plus three x plus one upon में x square plus seven x plus one का मान ज्ञात कीजिए। हमेशा याद रखिएगा इस हिसाब के सवालों को ऐसे लगाया जाता है, यानी कि x x हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस वन है ही, और ये वाला x जाएगा इधर x इक्कन x, बस। यानी हमारे पास आ गया है एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर एक्स। तो एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह पर एक्स रख देंगे, तो यानी कि एक्स प्लस थ्री एक्स और नीचे भी एक्स स्क्वायर प्लस वन की जगह पर रख देंगे एक्स, यानी कि नीचे सात एक्स, तीन एक्स और एक्स चार एक्स बटे में सात एक्स और एक्स आठ एक्स, तो एक्स कट गया, चार एक चार, चार दूनी आठ, यानी एक बटे दो आ गया आंसर। कितना था सरल सवाल बताइए, आप सोच भी नहीं सकते हो। चलिए देखें फिर अगला सवाल, लाइक कर दो अगर अच्छा लगा हो। देखिएगा ऐसा सवाल एक पीछे निकल चुका है। तो हमने आपसे कहा था यदि x plus one upon x बराबर दो हो तो हमेशा याद रखिएगा कि x का मान एक होगा, और जब x का मान एक होगा तो देखिएगा तो यहाँ पर एक की पावर कितनी भी हो एक ही आता है, तो एक में से एक गया जीरो, तो इसके लिए कोई कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है। तो एक में से एक गया क्योंकि माइनस निशान है तो जीरो, तो ये हो गया डी आंसर बस। यानी कि देखते ही उत्तर, कुछ भी नहीं करना है। और अगर तब भी आपको समय बर्बाद करना है तो आप समझिएगा। चलिए अच्छा लगा तो इसके लिए तो एक लाइक करो, और वास्तव में यदि समझ में आ रहा है तो कमेंट करो। चलो अगला सवाल देखते हैं। अब देखिएगा यह सवाल भी बहुत ही सरल है। कह रहा है यदि two plus x root three बराबर one upon two plus root three हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए, ये जो एक्स है। तो हम एक सवाल में पीछे बता चुके हैं कि कभी भी ये संख्या यदि बटे में है, फिर सुन लीजिए, तो अगर इसको बराबर में सही से लाना है तो इसका चिन्ह बदल दो, यानी कि यहाँ पे two plus x root three बराबर बस चिन्ह बदल दो, बराबर लिख दो, तो दो माइनस का रूट थ्री हो गया बस। क्योंकि इसका नियम है कि इसके अपोजिट से गुणा करते हैं, तो दो दूनी चार और तीन तिया नौ होगा, सॉरी रूट का तीन हट जाएगा तो चार में से तीन का एक, नीचे वाली गिनती गायब हो जाती, ऊपर वाली बचती जो कि इसकी अपोजिट होती है। नियम होता है इसके अपोजिट से गुणा करने का, यानी दो माइनस रूट थ्री और दो प्लस रूट थ्री, ये नियम होता है। सॉरी माइनस यानी अपोजिट से गुणा करेंगे ऊपर नीचे होता है। तो दो दूनी चार हो गया और तीन रूट तीन रूट का तीन हो गया, तो चार में से तीन गया क्या बचा एक, नीचे गिनती गायब बची तो ऊपर की ही, तो यही नियम होता है। तो देखो दो से दो तो गायब हो गया, रूट थ्री रूट थ्री गायब हो गया, जस्ट कुछ नहीं बचता एक बचता है, तो यानी कि निशान है माइनस का, तो x का मान हो गया माइनस का वन। माइनस का वन क्यों हो गया? क्योंकि हम तुलना करते हैं, ये तो चला गया आगे में, ये पीछे चला गया रूट के साथ, जहाँ कुछ नहीं बचेगा एक बचता है कि रूट थ्री कन रूट थ्री हो जाएगा ना, और एक बचा और यहाँ पर माइनस बचा, माइनस को कॉमन ले लेते हैं, यदि माइनस है तो प्लस लिखा नहीं जाता है। जैसे कहीं पर प्लस का एक कॉमन लिया तो सीधे एक कॉमन ले लिया, क्योंकि प्लस लिखा नहीं जाता है, लेकिन कहीं माइनस हो तो माइनस लिखा जाता है। तो x का मान हो गया माइनस का वन टी, यानी देखते ही उत्तर। अच्छा लगा ना? चलिए देखते हैं अगला सवाल। बहुत ही सरल सवाल देखिए आपके लिए लाए हैं। कह रहा है कि ये पॉइंट है, पॉइंट सत्तासी का स्क्वायर प्लस जीरो पॉइंट तेरह का स्क्वायर प्लस पॉइंट सत्तासी गुणे जीरो पॉइंट छब्बीस और इन सब की होल में है दो हज़ार बाईस। इसका मान ज्ञात कीजिए। देखिए सवाल बहुत सरल है। ये देखिए हो गया ए स्क्वायर, ये हो गया बी स्क्वायर और होता है टू ए बी, तो देखिए तेरह दूनी छब्बीस होता है, टू इसके अंदर चला गया, टू ए और बी, तो क्या हो गया ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि ए प्लस बी यानी कि सत्तासी ए प्लस बी यानी कि तेरह का होल स्क्वायर, ये इतने का सूत्र होगा होल स्क्वायर, और इसके ऊपर बच लगा है अभी दो हज़ार बाईस। अब देखिए ध्यान से, सत्तासी और ये होता है, देखिए इस हिसाब से सत्तासी और तेरह पॉइंट है एक स्थान पे, सात तीन दस का जीरो, आठ नौ दस का जीरो, दस और दो स्थान पॉइंट यानी एक आया, समझ गए। तो यहाँ पे हम लिखेंगे एक का स्क्वायर और इसके ऊपर है दो हज़ार बाईस। तो देखिए एक के ऊपर कितनी भी स्क्वायर हो उसका आंसर एक ही आता है। बहुत सरल सवाल हो गया ना, तो बी उत्तर हो गया। अब क्या समझाया आपको, हमने बता दिया कि एक के ऊपर कितनी भी घात हो एक ही आता है बस। अच्छा लगा ना तो लाइक मारो ना, कमेंट भी करो बढ़िया सा। सवाल बहुत सरल, देखिए कह रहा है कि जब किसी संख्या के आधे में, यानी संख्या x मानी और इसके आधे में, पंद्रह जोड़ दें, पंद्रह जोड़ दें तो परिणाम उनतालीस प्राप्त होता है। ठीक है, और उनतालीस प्राप्त हुआ तो वास्तविक संख्या के अंकों की बात करें तो उनतालीस में से ये पंद्रह घट भी तो जाएंगे। जब घटाए तो कितना बच गया, नौ में से पाँच गया चार, तीन में से एक गया, तीन में से एक गया दो, चौबीस। और इस x से चौबीस को गुणा कर दे, क्योंकि ये आधी संख्या है तो पूरी संख्या निकालने के लिए x बराबर इससे निकलता है इस निष्कर्ष, यानी x बराबर चौबीस दूनी कितना हो जाएगा अड़तालीस। और क्या पूछ रहा है, अंकों का योग, अंकों का योग पूछ रहा है, यानी कि चार प्लस आठ आएगा, यानी कि आएगा बारह। बस इतना करना था। अच्छा लगा ना तो लाइक से कमेंट करें और अगला सवाल देखें। ये देखिए सवाल बहुत ही सरल है। सवाल कह रहा है दो बटे तीन बराबर तीन एक्स बराबर जीरो पॉइंट छः और जीरो दशमलव जीरो दो बाई बराबर वन, तब एक्स प्लस बाई इनवर्स यानी माइनस का वन, इसका मान ज्ञात करना है। तो सवाल बहुत सरल है, देखिए ध्यान से। दो <clears throat> ऐसा है तो जब हल ही कर लेते जब लिखना ही है तो जीरो दशमलव छः ये तीन जाएगा ऊपर और दो आएगा नीचे, दो तिया छः यानी कि ये आ गया तीन तिया नौ पॉइंट में है। अब देखिए ध्यान से, इसको एक बटे बाई, इसको एक के बटे में ले आते हैं बाई को, तो ये खाली इधर बचेगा जीरो दशमलव जीरो दो। और आपको हम बता दें इसका मतलब कि बाई एक के बटे में ही होती है, मतलब इस बाई को ही हम ऐसे लिख सकते हैं बाई इनवर्स, समझे ना। तो दोनों चीज़ एक चीज़, तो x का मान जीरो दशमलव नौ, बाई का मान जीरो दशमलव जीरो दो, हल करो। इस सवाल को जोड़ने में निन्यानवे परसेंट लोग फेल होते हैं, इसीलिए आप ऐसे जोड़ लो जीरो दशमलव नौ और दशमलव नीचे दशमलव लगाएंगे। अब देखिए जीरो आएगा नौ के नीचे, दो बचेगा इधर, ठीक है। तो इसके ऊपर कुछ नहीं होता है तो जीरो होता है। ये समझो नब्बे है, ये दो है, तो कितना हो गया बानवे, और ये पॉइंट और ये इस हिसाब से जोड़ा जाता है, यानी जीरो पॉइंट बानवे। क्योंकि देखिएगा पॉइंट के जस्ट बाद हमारी इसमें संख्या नहीं है तो, और ये पॉइंट के जस्ट बाद ये संख्या है तो इसमें ये कैसे जोड़ सकते हैं, ये जोड़ ही नहीं सकते, तो इसको ऐसे लिख दिया। अब ये दो है इसके बाद में, तो दो को ऐसे ही उतार सकते हैं, तो कितना आ गया बानवे, यानी सी वाला उत्तर। सही लगा, अच्छा लगा, लाइक शेयर कमेंट करें और अगला वीडियो देख। अब देखिएगा ये लास्ट सवाल है और हम बहुत ही सरल है। देखिए कह रहा है यदि एक्स वाई बराबर छः और x square y plus x y square plus x plus y बराबर तिरसठ, तो x square plus y square का मान ज्ञात किए। सवाल बहुत सरल है, हमने कहा चलो लगा ही देते हैं। तो देखो x square y plus x y square, इसमें से एक्स वाई मिल जाएगा कॉमन, तो अंदर यहाँ बचा एक्स और यहाँ बचा y, x plus y plus में इधर एक्स प्लस वाई बराबर में तिरसठ चल रहा है, इसका मान कितना है छः, इसका मान है छः, तो छः से हो जाएगी अंदर गुणा, तो छः एक्स प्लस छः y plus x plus y बराबर तिरसठ, और छः एक्स और एक एक्स कितना हो गया सात एक्स प्लस छः बाई और बाई कितना हो गया सात बाई बराबर तिरसठ, इसमें सात मिलेगा कॉमन, यानी एक्स प्लस बाई बराबर तिरसठ, और सात से काट दो सात नेम तिरसठ, यानी एक्स प्लस बाई बराबर हो गया नौ। और जब ये हुआ है, अब मान निकलवा रहा है x square plus y square का, तो हमने बताया जब ऐसा होता है तो इसका कर देते हैं वर्ग, यानी नौ नेम कितना, यानी कि x square plus y square के बराबर में नौ नेम कितना होता है इक्यासी, इसमें से दो घटा दो क्योंकि यहाँ पे प्लस है, तो कितना हो जाएगा नौ नेम इक्यासी। यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ हो रहा था, यहाँ पे सूत्र वो वाला नहीं लगेगा, यहाँ पे सूत्र लगेगा ये वाला कि x square plus y square बराबर होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B, तो यहाँ पर ए बी, तो नौ नेम इक्यासी हो गया माइनस टू ए बी, तो दो ए बी का मान कितना है छः, यानी एक्स वाई भाई छः, तो छः दूनी कितना हो जाएगा बारह। अब इसे घटा देंगे, तो अगर दो घटाते तो बचता सात नौ, और दस और घटा देंगे तो बचेगा छः नौ, यानी कि उत्तर सी। तो सवाल कैसे लगे, अगर अच्छे लगे हों तो लाइक शेयर कमेंट करें और लोगों को ज़रूर बताएं अगर आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।